पाठ दस, क्रिया विशेषण ADVERB. बच्चों, अभी तक आपने विकारी शब्दों, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण के बारे में पढ़ा। अब आप अविकारी शब्दों, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक के बारे में पढ़ेंगे। इन्हें अव्यय भी कहते हैं। अव्यय या अविकारी शब्दों में लिंग, वचन, कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्दों पर ध्यान दो। हमें रोज नहाना चाहिए। बूढ़ा आदमी धीरे धीरे चलता है। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्द रोज और धीरे धीरे शब्द क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये शब्द क्रिया विशेषण हैं। क्रिया विशेषण ADVERB जिन अविकारी शब्दों से क्रिया की विशेषता ज्ञात होती है, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के भेद काइंड्स ऑफ ADVERB क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। एक, कालवाचक क्रिया विशेषण ADVERB of time. जो शब्द क्रिया के होने के समय का बोध कराते हैं, वे कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, क, वह प्रतिदिन व्यायाम करता है। ख, मैं अभी आया। ग, कल बाजार चलेंगे। घ, फिर कभी मुलाकात होगी। उपरोक्त उदाहरणों में प्रतिदिन, अभी, कल और कभी शब्द क्रिया के होने के समय का ज्ञान करा रहे हैं। अतः ये कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। दो, स्थानवाचक क्रिया विशेषण ADVERB ऑफ प्लेस। जो शब्द क्रिया के होने के स्थान का बोध कराते हैं, वे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, क, पतंग ऊपर उड़ रही है। ख, यहाँ आकर बैठो। ग, सारा सामान इधर उधर बिखरा है। घ, ईश्वर चारों ओर हैं। उपरोक्त उदाहरणों में ऊपर, यहाँ, इधर उधर और चारों ओर शब्द क्रिया के होने के स्थान का बोध करा रहे हैं। अतः ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। तीन, रीतिवाचक क्रिया विशेषण ADVERB ऑफ मैनर। जो शब्द क्रिया के होने की रीति, ढंग का बोध कराते हैं, वे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, क, चोर तेजी से भागा। ख, देर हो रही है, जल्दी जल्दी चलो। ग, कछुआ धीरे धीरे चलता है। घ, बिजली अचानक चली गई। उपरोक्त उदाहरणों में तेजी, जल्दी जल्दी, धीरे धीरे और अचानक शब्द से क्रिया के होने की रीति, ढंग का पता चल रहा है। अतः ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। चार, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण ADVERB ऑफ क्वांटिटी। जो शब्द क्रिया का परिमाण, नाप तौल बताते हैं, वे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण, क, वह अधिक बोलता है। ख, मुझे कम पैसे चाहिए। ग, खेलने के साथ साथ थोड़ा पढ़ भी लो। घ, छात्र बहुत शोर मचा रहे हैं। उपरोक्त वाक्यों में अधिक, कम, थोड़ा और बहुत क्रिया के परिमाण, नाप तौल का बोध करा रहे हैं। अतः ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। विशेषण और क्रिया विशेषण में अंतर। एक, विशेषण विकारी शब्द है जिसके रूप में लिंग तथा वचन के अनुसार परिवर्तन होता है, जबकि क्रिया विशेषण अविकारी शब्द है जिसमें लिंग तथा वचन के कारण परिवर्तन नहीं होता है। दो, विशेषण शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट करते हैं, जबकि क्रिया विशेषण केवल क्रिया की विशेषता बताते हैं। उदाहरण, विशेषण क, अच्छा लड़का। ख, अच्छी लड़की। ग, अच्छे लड़के। क्रिया विशेषण क, राकेश अच्छा बोलता है। ख, निशा अच्छा बोलती है। ग, बच्चे अच्छा बोलते हैं।